नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। Pakistan जो कि सर से लेके पांव तक कर्ज में डूबा हुआ है और वहीं पे इनके पास कोई भी ऐसा इकोनॉमिक प्लान नहीं है जिसके तहत ये Pakistan की इकोनॉमी को दोबारा से रिवाइव कर सके। इसी बीच Pakistan के तरफ से यूएस को रिक्वेस्ट किया गया है कि यूएस Pakistan को और भी हथियार दे, क्योंकि Pakistan को operation Istehkam करना है। अब हमारे दिमाग में सवाल आ सकता है कि आखिर में ये operation Istehkam है क्या और इसके लिए Pakistan को क्यों हथियार चाहिए। सबसे पहले हम समझते हैं कि Pakistan का करंट सिचुएशन क्या है। तो जैसा कि हम सभी को पता है कि Pakistan एक बैंकरप्ट देश है और साथ में Pakistan में आज के डेट में रेडिकलिज्म या एक्सट्रीमिज्म इतना ज्यादा बढ़ चुका है कि ये कहीं ना कहीं जो सरकार है Pakistan का उनके लिए बहुत ही बड़ा सरदर्द है और इसके पीछे का वजह खुद Pakistan की जो सरकार है वो है। Pakistan जब से भारत से अलग हुआ तब से इनके पास कभी भी इनका कोई इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी नहीं रहा, क्योंकि अगर किसी भी देश का इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी नहीं रहता है तो उसका असर आपके देश के इंटरनल पॉलिटिक्स में भी पड़ता है। एज अ रिजल्ट ये होता है कि अगर आपके देश के अंदर डिस्टर्बेंस रहेगा तो कहीं ना कहीं सरकार पॉलिसीज नहीं बना पाएंगे। अगर आप पॉलिसीज नहीं बना पाते हैं तो जो डेवलपमेंट होता है वो डेवलपमेंट नहीं हो सकता है और साथ में जो बाहर से इन्वेस्टर्स इंटरेस्टेड होते हैं वो भी नहीं आते हैं। तो स्लोली एंड ग्रेजुअली क्या होता है कि आप दुनिया से कंप्लीट तरीके से कट ऑफ हो जाते हैं, जिस तरीके से आज के डेट में Pakistan हो रखा है। उसके बाद Pakistan का जो फॉरेन पॉलिसी था वो बहुत हद तक यूएस कंट्रोल करता था। उसके बदले में यूएस Pakistan के ऑफिशियल्स को पैसे खिलाता था। उसके बाद Pakistan अपने ज़मीन पे आर्म्ड ग्रुप्स को ट्रेनिंग दिया करता था, जिसके पीछे Pakistan का आईएसआई और उनके मिलिट्री का हाथ था। तो कहने का मतलब है कि जितने जो Pakistan के लीडर्स थे, ऑफिशियल्स थे, वो Pakistan को एज एन ट्रेनिंग सेंटर बना दिए थे, जिसके कारण क्या होता है कि Pakistan में आज के डेट में इतने सारे आर्म्ड ग्रुप्स हो गए हैं जो डायरेक्टली चैलेंज कर रहे हैं सरकार को। अगर किसी भी बात को लेके government ऑफ pakistan और उस आर्म्ड ग्रुप के बीच में सहमति नहीं बनती है तो वो सारे आर्म्ड ग्रुप कुछ इस तरीके से ही सुसाइड बॉम्बिंग करते हैं। अगर बात किया जाए साल 2023 का, तो जो डेटा कहता है उसके हिसाब से कुछ 900 terrorism या counterterrorism एक्टिविटीज हुए हैं Pakistan के अंदर, जिसके कारण लगभग कुछ 3000 से लेकर 3500 लोग मारे गए हैं। ध्यान रखिएगा ये सिर्फ ऑफिशियल डेटा है, अनऑफिशियल नंबर इससे कहीं ऊपर जा सकता है। यहाँ से भी हम समझ सकते हैं किस तरीके से Pakistan में आज के डेट में इंटरनल डिस्टर्बेंस है। जिस चीज को Pakistan की सरकार आज के डेट में terrorism कहते हैं वो उसी चीज को किसी टाइम पे Pakistan की सरकार और वहां के आईएसआई मुजाहिदीन या फाइटर्स कहते थे, क्योंकि वो सारे लोग Pakistan की जो सरकार है उसके हिसाब से काम करते थे। लेकिन सिचुएशन आज के डेट में काफी अलग हो गया है। जो कल तक मुजाहिदीन थे वो आज डायरेक्टली चैलेंज पोज कर रहे हैं government ऑफ pakistan को। उसके बाद अगर बात किया जाए तो Pakistan आज के डेट में एक बैटल ग्राउंड बना हुआ है बिटवीन यूएस और चाइना। यूएस का इन्फ्लुएंस आज भी Pakistan के अंदर खूब है और वहीं अगर बात किया जाए चाइना के बारे में तो चाइना और Pakistan के बीच में एक ट्रेड डील है जिसको हम कहते हैं सी पैक, यानी कि चाइना Pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर। तो आज भी जो Pakistan है वो कहीं ना कहीं एक बैटल ग्राउंड बना हुआ है। और उसके बाद जब चाइना Pakistan में इन्वेस्टमेंट कर रहा था तो कुछ इस तरीके से बताया गया था सी के बारे में कि अगर pakistan में सीपैक प्रोजेक्ट शुरू होता है तो pakistan के जो लोग हैं उनको बढ़ चढ़कर रोजगार मिलेगा। लेकिन समय के साथ क्या हुआ कि गवर्नमेंट ऑफ चाइना अपने ही इंजीनियर्स को ला रहे हैं, अपने ही वर्कर्स को ला रहे हैं, तो एज अ रिजल्ट ये हो रहा कि सीपैक जहां जहां से पास हो रहा pakistan में उन सारे एरिया को एक्वायर किया जा रहा, लेकिन वहां के लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा। तो उसके कारण भी क्या है कि वहां के जो लोकल लोग हैं वो काफी परेशान हैं। एज अ रिजल्ट ये होता है कि जब भी उनको समय मिलता है तो वो बॉम्बिंग करते हैं। तो मोर और लेस इतनी सारी घटनाएं घट चुकी है कि सीपैक प्रोजेक्ट को बहुत हद तक रोक दिया गया है और pakistan को भी समझ में नहीं आ रहा कि किस तरीके से इन सारे आर्म्ड ग्रुप्स को कंट्रोल किया जाए, क्योंकि ये सारे आर्म्ड ग्रुप्स अब कंट्रोल में नहीं रहे pakistan के। तो pakistan अब समय दर समय ये कह रहा है कि pakistan एज एन कंट्री वो अपने देश में कंप्लीट तरीके से एक्सट्रीमिज्म और terrorism को खत्म करना चाहता है। ध्यान रखिएगा, एक्सट्रीमिज्म या terrorism तभी खत्म होता है जब आप अपने देश में एजुकेशन को फैलाते हैं, जब आप, जब आप अपने देश में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करते हैं। उसके बाद हमें एक बात का ध्यान रखना है, वो ये है कि किसी भी देश में अगर कोई ऐसे ग्रुप या ग्रुप्स हैं जिनकी सरकार से नहीं बनती है, तो सबसे पहला जो स्टेप होता है वो ये होता है कि उस ग्रुप या ग्रुप से बातचीत किया जाए और समझा जाए कि किस बात को लेके उनकी नाराजगी है, और कोशिश किया जाए कि एक कॉमन पॉइंट पे पहुंचा जाए और साथ में कॉन्टिन्यूअस तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट या ओवरऑल डेवलपमेंट किया जाए। तो यहाँ पे जो pakistan के ऑफिशियल्स का स्टेप है वो कुछ इस तरीके से है कि उन सभी एरियाज में pakistan मिलिट्री ऑपरेशन करना चाहता है terrorism के नाम पे, जिनके रिलेशन बीते कुछ सालों में pakistan सरकार के साथ खराब हुए हैं। तो कहने का मतलब है कि जब आप ऐसा कोई भी मुद्दा हो जो किसी भी देश के इंटरनल मुद्दा हो, तो वहां पे जो सबसे पहला स्टेप होना चाहिए वो होना चाहिए बातचीत, और pakistan ठीक इसके विपरीत कर रहा जहां पे वो military action को प्रेफरेंस दे रहा। तो यहां से भी आप समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं जिस तरीके का स्टेप्स लिया जा रहा है गवर्नमेंट ऑफ pakistan के द्वारा, आने वाले दिनों में हम डेफिनेटली सुनने वाले हैं कि pakistan में और भी बॉम्बिंग या सुसाइड बॉम्बिंग होंगे, जिसके कारण जो pakistan का सिचुएशन है वो और भी खराब होने वाला है। अब ये कहने के लिए तो pakistan के एम्बेसडर हैं जो कि यूएस में पोस्टेड, इनका नाम है Masood Khan. अब इतनी छोटी सी बात समझ में नहीं आती है कि इनको ऐसा क्यों लगता है कि किसी भी चीज को रिजॉल्व करने का जो तरीका है वो military action ही होना चाहिए। तो यहाँ से भी हमें समझ में आता है कि किस तरीके से जो pakistan के लीडर्स हैं उनके पास एक बेयर मिनिमम जो अंडरस्टैंडिंग है उसकी कमी है। pakistan के जो आज के डेट में खराब सिचुएशन है इसके पीछे बहुत हद तक यूएस जिम्मेदार है, क्योंकि यूएस हर वक्त pakistan को एज एन प्रॉक्सी इस्तेमाल करता हुआ आया है एशिया में। और कहीं ना कहीं इसके पीछे का अगर आप रिस्पॉन्सिबिलिटी देखेंगे तो pakistan के जो लीडर्स हैं उनका भी है। जब भी इनके हाथ में सत्ता गया है तो ये pakistan में बने रहे हैं, और जब इनके हाथ से सत्ता निकल गया है तो ये गल्फ कंट्रीज को निकल गए हैं। एज अ रिजल्ट ये होता है कि जो pakistan के कॉमन सिविलियंस हैं उनको तो वहीं पर रहना है, तो समय दर समय जो उनकी लाइफ है या उनका जो सिचुएशन है वो कंप्लीट तरीके से बद से बदतर हो चुका है। यूएसए Pakistan को कुछ इस तरीके से ट्रीट करता है कि जब भी यूएस को लगता है कि उसे अपनी कोई काम को निकलवाना है Pakistan से, तो ये बदले में क्या करते हैं कि कुछ हथियार और कुछ पैसे भेज देते हैं और Pakistan के जो लीडर्स है वो उस पैसे और उस हथियार को देख के खुश हो जाते हैं। अभी जब रशिया यूक्रेन का वॉर चल रहा था तो यूएस के कहने पे Pakistan ने यूक्रेन को हथियार बेचे और उसके बदले में यूएस ने आईएमएफ से कुछ लोन दिलवा दिए। और साथ में geopolitics में आपको रिस्पेक्ट तभी मिलता है जब आप अपने देश में कुछ मैन्युफैक्चर करते हैं और कुछ ऐसा मैन्युफैक्चर करते हैं जो कि यूनिक हो। कहने का मतलब है कि जब तक आप किसी भी देश को अपने ऊपर डिपेंडेंट नहीं बनाएंगे तब तक जो रिस्पेक्ट है वो आपको नहीं मिलने वाला है। और अगर आप बात करें ओवरऑल Pakistan का, तो जो Pakistan का ज्योग्राफिकल लोकेशन है वो सच में काफी बेहतरीन है और उसका इस्तेमाल Pakistan कर सकता था अगर वो टूरिज्म को प्रमोट करता, ना कि terrorism को। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.